आज जानेंगे सोलर सिस्टम को यह है सूरज हमारे सोलर सिस्टम का स्टार इसके आस-पास उपस्तित हर वस्तो इसकी और आकर्शित होती है यह हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा energy source और गृतवा कर्शन का केंद्र है गृतवा कर्शन को समझने के लिए हमें अर्बों साल पीछे जाना पड़ेगा उस समय अंत्रेक्ष तारों से भरा हुआ नहीं था, बलकि एक विशाल गैस का बादल था, इस बादल के अलिमेंट्स एक दूसरे की ओर खिशते चले गए अबजेक्ट्स जितने अधिक विशाल होते हैं, उतनी ही स्ट्रॉंग लीवे अन्य अबजेक्ट्स को आकर्शित करते हैं इसी एफेक्ट को ग्रेविटेशन या गुरुत्वा कर्शन कहते हैं, ज्यादतर अबजेक्ट्स एक ही स्थान पर जमा हुए सूरज एक बहुत बड़ा आग का गोला है, जिसका मास सूलर सिस्टम में उपस्थित सभी चीजों का लगबग 98 प्रतिशत है हमारे सूलर सिस्टम के सेंटर से ये अपने चारों और उपस्थित सभी अबजेक्ट्स पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगाता है ग्रेविटी के अलावा कुछ और फोर्सेज भी अंतरिक्ष में उपजेक्ट्स को प्रभावित करते हैं ये सभी फोर्सेज एक साथ मिलकर सभी उपजेक्ट्स के मूवमेंट को डिफाइन करते हैं यदि एक सेलेस्चियल बॉडी दूसरे के चारों और घूमती है तो हम इस मूवमेंट को एक और्बिट कहते हैं जैसे हमारा चंद्रमा प्रिथवी को और्बिट करता है आठ ग्रह सूरज को और्बिट करते हैं जिन मेंसे आंत्रिक हैं बुद्ध, शुक्र, पित्वी और मंगल और बाहरी ग्रहे हैं ब्रहस्पती, शनी, यूरेनस और नेप्चियून शुद्र ग्रहे, ये एस्टिरोइड बेल्ट और ट्रांस नेप्चियून अब्जेक्ट्स जैसे की बौना ग्रह, प्लूटो भी सूरज के चारों और घुमते हैं लेकिन सूरज केवल हमारे सोलर सिस्टम का ग्रेविटेशनल सेंटर ही नहीं है, बलकि ये एक एनरजी सोर्स भी है नुक्लियर फिजन से उत्पन इंधन से सूरज प्रकाश और कणों की एक स्थिर धारा की बौचार करता है जिसे सोलर विंड कहते हैं कभी-कभी आप इसे प्रिथवी से देख सकते हैं, इस स्पेक्टल को औरोरा बोरियालिस या नदन लाइट भी कहते हैं जादातार ये हमारे ग्रह के पोल्स के आसपास के क्षेतर में दिखाई देती है प्रिथवी और सूरज के बीच की दूरी को एक एस्ट्रोनामिकल यूनिट कहते हैं इस हिकाई का उपयोग अंतरिक्ष में दूरी को मापने के लिए किया जाता है सूलर सिस्टम का अंतिम ग्रह नेप्चून सूरज से 30 AU दूर है सूलर विंट 150 AU तक ट्रेवल करती है और इसकी पहुँच को हेलियो स्फियर कहते हैं लेकिन सूलर सिस्टम इससे बहुत बड़ा है इसकी बाउंडरीज बहुत दूर सूरज की ग्रेविटी की पहुँच तक पहली हुई है ये उट क्लाउड नामक एक जगह तक पहली हुई है जहां से अधिकांश धूम केतू या कॉमिट्स आते हैं लगभग एक लाख एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट दूर हमारे सूलर सिस्टम के किनारे पर इस्थित जादतर जगहें अभी भी बड़े पैमाने पर अग्या थे और हम अभी भी अंत्रिक्ष की गहराई में छपे रहस्यों को उजागर करने के लिए काम कर रही है लेकिन बिना किसी रहस्य के हमारा सूरज एक रियल स्टार नहीं होगा है कि नहीं हुआ है